हाँ भाई, welcome to GK world. देखिए आज हम आपके लेकर आए हैं उत्तर प्रदेश के औद्योगिक स्तर से कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन। अगर आप Chakbandi Adhikari का एग्जाम देने जा रहे हैं, चकबंदी लेखपाल का देने जा रहे हैं, मंडीपरिषद का देने जा रहे हैं, यूपी पुलिस परीक्षा को देने जा रहे हैं, तो ये समझ लीजिए इन सभी एग्जाम्स के लिए ये वीडियो बहुत ही यूज़फुल है, क्योंकि ऐसे ही एग्जाम मोस्टली यूपी में पूछे जाते हैं। और अगर इस तरह से आप एग्ज़ाम की तैयारी करेंगे तो आप ज़रूर बीट करेंगे एग्ज़ाम को, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो क्या बोल रहे हैं, उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक जो औद्योगिक विकास दर जो थी वो छठी पंचवर्षीय योजना के तहत दिखी, या विकास का औद्योगिक प्रतिशत क्या था, ठीक है। तो देखिए क्या है कि जो सबसे ज़्यादा जो औद्योगिक जो है विकास दर किस पंचवर्षीय योजना के तहत देखी गई, छठी पंचवर्षीय योजना के तहत। तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक औद्योगिक विकास दर कब थी, तो याद रखिएगा छठी पंचवर्षीय योजना के तहत थी, ठीक है। और इस पंचवर्षीय योजना में कितने प्रतिशत की वृद्धि देखी गई थी, तो याद रखिएगा 11.8 प्रतिशत की वृद्धि देखी गई थी, ठीक है। तो इसी के साथ एक क्वेश्चन और कॉमन सा बन जाता है कि अगर सर्वाधिक इसमें थी तो अब तक सबसे कम किसमें रही है, तो याद रखिएगा नवी पंचवर्षीय योजना जो थी इसमें सबसे कम थी, ठीक है, और ये माइनस में थी, ठीक है। ये भी याद रखिएगा कि जो नवी पंचवर्षीय योजना थी इसमें जो औद्योगिक विकास दर थी क्या थी, माइनस में थी फोर पॉइंट थ्री प्रतिशत, ठीक है। तो सबसे ख़राब स्थिति थी आपकी नवी पंचवर्षीय योजना में, और सबसे बेटर स्थिति में था जो उत्तर प्रदेश का औद्योगिक स्तर वो था आपका छठी पंचवर्षीय योजना में, ठीक है। फिर बात करते हैं उत्तर प्रदेश में औद्योगिक विकास को गति देने के लिए उद्योग बंधु का गठन जो है किस वर्ष किया गया। तो देखिए एक क्वेश्चन आपका यूँ बन जाता है कि उद्योग बंधु किससे संबंधित है। एक क्वेश्चन आपसे ये बन गया कि उद्योग बंधु किससे संबंधित है, तो याद रखिएगा कि उत्तर प्रदेश के औद्योगिक विकास को गति देने के लिए जो है उद्योग बंधु का गठन किया गया था, ठीक है। अब पूछा जा क्या रहा है कि किस वर्ष इसका गठन किया गया है, तो याद रखिएगा नाइनटीन एटी सिक्स में उद्योग बंधु का गठन किया गया था, ठीक है। चलिए बात करते हैं फिर कि उत्तर प्रदेश में लीडा का गठन कब हुआ। तो देखिए कभी-कभी आपसे ऐसे पूछ लेते हैं कि लीडा का फुल फॉर्म बताइए, कभी-कभी आपसे ये बोल देंगे लीडा कहाँ से संबंधित है, या कभी-कभी आपसे पूछेंगे इसका गठन कब हुआ। तो तीन क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। तो देखिए लीडा का जो तात्पर्य ऐसे पूछ लेते हैं, लीडा का तात्पर्य क्या है, तो याद रखिएगा लखनऊ औद्योगिक विकास प्राधिकरण जो है लीडा का तात्पर्य है, और इसका जो गठन वर्ष पूछा जा रहा है तो याद रखिएगा दो हज़ार पाँच में किया गया, ठीक है। चलिए बात करते हैं हालिया आंकड़ों के अनुसार उत्तर प्रदेश में कुल कितनी चीनी मिलें हैं जो कार्यरत हैं, यानी प्रेजेंट टाइम में उत्तर प्रदेश में कुल कितनी चीनी मिलें हैं जो काम कर रही हैं यानी चल रही हैं, तो याद रखिएगा एक सौ सोलह ची, चीनी मिलें हैं जो अभी काम कर रही हैं। और एक चीज़ और याद रखिएगा कि भारत में सेकंड स्थान है चीनी मिलों की संख्या में, ठीक है, क्योंकि फर्स्ट स्थान पर अगर कोई है हमारा भारतीय राज्य तो वह है महाराष्ट्र। यहाँ पर सर्वाधिक जो है चीनी मिल्स हैं, लेकिन अभी हालिया आंकड़ों के अनुसार अगर हम आपसे बात करते हैं तो याद रखिएगा कि जो चीनी उत्पादन में जो महाराष्ट्र को पछाड़ते हुए उत्तर प्रदेश फर्स्ट पे हो चुका है और सेकंड रैंक अगर पूछी जाएगी तो वो आप महाराष्ट्र बताओगे। लेकिन चीनी मिलों की बात अगर करें तो अभी भी जो है चीनी चीनी मिलें जो हैं महाराष्ट्र में अधिक हैं उत्तर प्रदेश के जगह है, ठीक है। चलिए बात करते हैं प्रदेश में जूता चप्पल उद्योग के प्रमुख जिले कौन से हैं, तो याद रखिएगा देखिए सबसे पहली बात क्या है कि जूता चप्पल बनते किससे हैं, तो याद रखिएगा चमड़े से बनते हैं, ठीक है। और ये जो उत्तर प्रदेश के ज़िले हैं चमड़े के व्यापार में बहुत ऊंचे हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आपको याद रखना है कि सर्वाधिक अगर चमड़े के व्यापार देखा जाएगा तो वो है कानपुर, फिर उसके बाद जो नंबर आता है आगरा का, और फिर उसके बाद आता है गोरखपुर का, ठीक है। तो देखिए तीनों ही जो ज़िले ऐसे उत्तर प्रदेश के चमड़ा उद्योग के लिए जाने जाते हैं, और चमड़ा उद्योग क्या है, जूते चप्पल से संबंधित है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपका बनता है अच्छे से। फिर बात करते हैं उत्तर प्रदेश के जो है पारंपरिक उद्योग की श्रेणी में आते हैं, तो यार देखिएगा तो पारंपरिक उद्योग जो होते हैं जो शुरू से चले आ रहे हैं और आज भी वैसे ही हैं, ठीक है, यानी हमारी परंपराओं से चले आ रहे हैं तो वो आज भी उसी तरह से किए जा रहे हैं, तो इनको बोलते हैं हम लोग पारंपरिक उद्योग। तो देखिए चीनी उद्योग जैसे हमारा, ठीक है, फिर उर्वरक उद्योग है जो हमारा, और फिर सूती वस्त्र उद्योग, ये तीनों ही उद्योग जो है उत्तर प्रदेश में काफ़ी प्राचीन समय से किए जा रहे हैं और ये पारंपरिक उद्योग की श्रेणी में आते हैं, ठीक है। चलिए फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि उत्तर प्रदेश के दादरी, चुनार, चुर्क एवं डल्ला के कारखाने क्यों प्रसिद्ध है, ठीक है। तो देखिए आपको नाम याद रखने, एक तो आपको दादरी याद रखना है, फिर चुनार याद रखना है, चुर्क याद रखना है, डल्ला याद रखना है। तो ये उत्तर प्रदेश के कारखाने यहाँ पर स्थित हैं और ये क्यों स्थित है, किस लिए स्थित है, तो याद रखिएगा सीमेंट उद्योग के लिए, ठीक है। तो ये क्वेश्चन काफ़ी बढ़िया बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि उत्तर प्रदेश में कृषि के बाद सर्वाधिक कर्मचारी जुड़े पाए जाते हैं, यानी जो देखिए एक क्वेश्चन आपका ये बन गया कि उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक जो कर्मचारी किस में नियोजित हैं, तो याद रखिएगा कृषि क्षेत्र में, यानी ठीक है उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक जो है कर्मचारी नियोजित किए जाते हैं कृषि के अंदर हैं, ठीक है। उसके बाद पूछा जा रहा है कि जो कर्मचारी जुड़े हैं किस क्षेत्र से सर्वाधिक जुड़े हैं, ठीक है, कृषि के बाद की बात है। तो याद रखिएगा हथकरघा उद्योग, यानी जो आपके कुटीर उद्योग होते हैं जो घरों में किए जाते हैं, छोटे पैमानों पे या थोड़े बड़े पैमानों पे किए जाते हैं, उन उद्योग से जुड़े पाए जाते हैं उत्तर प्रदेश के कर्मचारी, ठीक है। चलिए फिर बात करते हैं कि उत्तर प्रदेश में खादी ग्रामोद्योग बोर्ड की स्थापना का जो सही वर्ष क्या है, तो याद रखिएगा 1960 में और उत्तर प्रदेश में खादी ग्रामोद्योग बोर्ड की जो है स्थापना की गई थी, ठीक है। फिर हम लोग बात करते हैं उत्तर प्रदेश के आर्थिक जोन स्थापित किए गए हैं? तो देखिए आर्थिक दृष्टि का मतलब क्या है कि सिंपल सी बात है कि ये जो जोन है उत्तर प्रदेश के, ये व्यापार क्षेत्र के काफ़ी बड़े जोन हैं, ठीक है। तो फिर वही बात आती है, आगरा है, कानपुर है और नोएडा है, ये ऐसे जोन हैं जो आर्थिक दृष्टि से काफ़ी मजबूत हैं, ठीक है। तो ये तीनों जोन इसलिए यहाँ पर बनाए भी गए हैं, ठीक है। चलिए फिर बात करते हैं कि चमड़ा उद्योग हो या फिर पेठा उद्योग हो या फिर कृषि संयंत्र हो का उत्पादन प्रमुख जिला कौन सा। देखिए मैंने अभी आपको बताया था चमड़ा उद्योग में तो मैंने आपको बता ही दिया था। फिर देखिए पेठा उद्योग में भी काफ़ी फेमस है आगरा, और फिर कृषि संयंत्र में भी काफ़ी फेमस है। तो ठीक है, ये तीनों ही जो चीज़ों में फेमस कौन है, आगरा, ठीक है। बात करते हैं सीता उत्तर प्रदेश में जो है गुड़ का उद्योग जो है प्रमुख जिला कौन है, यानी गुड़ के उद्योग में प्रमुख जिला कौन सा है, तो यार रखिएगा उत्तर प्रदेश का सीतापुर है, ठीक है। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, उत्तर प्रदेश औद्योगिक विकास निगम की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो यार रखिएगा सॉरी उत्तर प्रदेश में औद्योगिक विकास निगम की स्थापना किस स्थान पर की गई है, ठीक है। तो देखिएगा औद्योगिक विकास निगम जो स्थित है कानपुर में स्थित है, और ये क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है, यूपी ट्रिपल एक्स एग्जाम में तो मोस्टली पूछा जाता है। क्या बोल रहे हैं कि उत्तर प्रदेश के औद्योगिक विकास निगम की जो स्थापना की गई है कहाँ पर की गई है, तो ये कानपुर में की गई है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला खेल के सामान के लिए प्रमुख है? तो यार रखिएगा मेरठ में जो है स्पोर्ट्स के जो सामान है काफ़ी बड़े पैमाने पर बनाए जाते हैं, तो ये एक ऐसा जिला है जो उत्तर प्रदेश में जाना जाता है स्पोर्ट्स के सामान के लिए, ठीक है। फिर बात करते हैं उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद में किस उद्योग को अधिक सफलता मिली है, तो ये क्वेश्चन कई तरह से पूछा जाता है, पीतल उद्योग के लिए जाना जाता है या पीतल नगरी किसे बोलते हैं, तो इस तरह के क्वेश्चन बहुत ही घुमा फिरा के पूछे जाते हैं। तो याद रखिएगा कि मुरादाबाद जो फेमस है पीतल के बर्तनों के लिए, ठीक है, यानी पीतल का उद्योग काफ़ी बढ़िया है मुरादाबाद में। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि उत्तर प्रदेश के कुल कितने ज़िले जो है सन दो हज़ार नौ में निवेश मित्र योजना का संचालन किया गया, ठीक है। तो दो क्वेश्चन बन रहे हैं, एक तो क्या है निवेश मित्र योजना कब स्टार्ट की गई, तो यार रखिएगा दो हज़ार नौ के अंदर, और कुल कितने जिलों से स्टार्ट की गई थी, तो कुल अट्ठारह जिलों से, ठीक है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, उत्तर प्रदेश की कोयला खाने सिंगरौली में उपस्थित है, सिंगरौली प्रमुख क्षेत्र किस जिले का है? तो याद रखिएगा देखो सिंगरौली बहुत ही बारी क्वेश्चन बनता है कि सिंगरौली क्यों प्रसिद्ध है, तो याद रखिएगा ये कोयला उद्योग के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। यहाँ उत्तर प्रदेश में जितना भी को, कोयला होता है मोस्टली कहाँ पर, सिंगरौली क्षेत्र में देखा जाता है, और ये सिंगरौली क्षेत्र कहाँ पर है, ये आपका है सोनभद्र के अंदर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हालिया आंकड़ों के अनुसार उत्तर प्रदेश के किस जिले में वन प्रतिशत जो है सर्वाधिक है? तो याद रखिएगा वन प्रतिशत की अगर बात की जाए तो वो है आपका सोनभद्र का, और सोनभद्र से जो हमारे जितने भी लकड़ी के जो काम है यहाँ से काफ़ी अच्छे से किए जाते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि व्यापारिक दृष्टि से उत्तर प्रदेश में बोई जाने वाली प्रमुख फसलें कौन सी हैं? तो देखिए व्यापारिक दृष्टि से पूछा जा रहा है, वैसे तो उत्तर प्रदेश में लगभग हर तरह की फसल बोई जाती है, यानी सभी प्रकार के मोटे अनाज बोए जाते हैं उत्तर प्रदेश के अंदर, लेकिन व्यापारिक रूप से जो सबसे महत्वपूर्ण जो फसलें हैं वो हैं आपकी गेहूँ और गन्ना, ठीक है। ये चीज़ आपको याद रखना। और ये दोनों ही उत्पादन में, या चाहे गेहूं हो और फिर वो गन्ना हो, इन दोनों के उत्पादन में उत्तर प्रदेश प्रथम स्थान पर है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि एक जिला एक उत्पाद योजना के तहत कालीन उद्योग के लिए उत्कृष्ट जिले जो है माने गए हैं वो कौन से माने गए हैं? तो याद रखिएगा इसको तो उत्कृष्टता का टैग भी दे दिया गया है भदोही को, ठीक है, और फिर मिर्जापुर, ये दोनों ही जिले जो हैं कालीन उद्योग के लिए काफ़ी फेमस है उत्तर प्रदेश के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि प्रदेश के प्रमुख तेल शोधन कारखाने उपस्थित हैं, तो याद रखिएगा ये आपका है मथुरा में। देखिए एक क्वेश्चन बहुत ही प्रसिद्ध है कि जो ताजमहल का रंग था वो बदरंग हो रहा था, वो किस कारण हो रहा था? तो एक मतलब रीजन जब सर्च किया गया तो पता चला कि जो मथुरा के तेल शोधन कारखाने हैं ये क्या बनाते हैं, अम्लीय वर्षा बनाते हैं, जिस कारण जो है ताजमहल का रंग जो है पीला पड़ रहा था, ठीक है। तो जितना भी आगरा का क्षेत्र था, यानी जो आगरा के निकट जितने भी तेल शोधन कारखाने थे उनको बैंड किया गया और फिर जाके जो है ताजमहल की स्थिति कुछ ठीक हुई, ठीक है। तो फिर भी तेल शोधन कारखाने मोस्टली उपस्थित कहाँ पर है, ये आपके मथुरा के अंदर है। और एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक कम वर्षा, यानी सॉरी सबसे कम वर्षा जो है वो किस जिले के अंदर होती है, तो वो भी आपका करेक्ट आंसर होगा मथुरा के अंदर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि उत्तर प्रदेश में अखिल भारतीय हस्तशिल्प सप्ताह मनाया जाता है, तो याद रखिएगा आठ से पंद्रह दिसंबर के बीच जो है अखिल भारतीय हस्तशिल्प सप्ताह मनाया जाता है उत्तर प्रदेश के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान एल्युमिनियम उद्योग के लिए प्रसिद्ध है, तो याद रखिएगा रेणु रेणुकूट जो है ये एल्युमिनियम उद्योग के लिए काफ़ी फेमस है, ठीक है। फिर बात करते हैं उत्तर प्रदेश में बुंदेलखंड आर्थिक जोन क्यों विकसित किया गया। देखिए क्या है कि उत्तर प्रदेश का जो क्षेत्र है बुंदेलखंड, ये काफ़ी शुष्क होने के कारण और काफ़ी मतलब ऊंचे नीचे मतलब ज़मीन होने के कारण, यानी तो ये काफ़ी जो है विकसित जोन नहीं है उत्तर प्रदेश का, ठीक। तो इसके विकास के लिए क्या है, बुंदेलखंड व्यापार जो है विकसित जोन जो स्थापित किया गया है, ठीक है। तो इसका मुख्य रीजन क्या है कि जो बुंदेलखंड क्षेत्र जो उत्तर प्रदेश का ये क्या है विकसित हो सके, ठीक है, आर्थिक रूप से भी और सभी रूप से, ठीक है। फिर बात करते हैं उत्तर प्रदेश में गोरखपुर औद्योगिक विकास प्राधिकरण, देखिए गीडा, ठीक है, ये क्वेश्चन में देखिए पूछा जाता है कई बार कि गीडा क्या है, तो याद रखिएगा गोरखपुर औद्योगिक विकास प्राधिकरण कहाँ से संबंधित है, उत्तर प्रदेश से संबंधित है। तो इसकी स्थापना किस वर्ष की गई थी, तो ये की गई थी नाइनटीन एट्टी एट में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका कि उत्तर प्रदेश एक्सप्रेस वे औद्योगिक विकास प्राधिकरण की स्थापना का सही वर्ष क्या है? तो याद रखिएगा सन 2007 है उत्तर प्रदेश एक्सप्रेस वे औद्योगिक विकास प्राधिकरण की स्थापना का सही वर्ष, ठीक है। तो ये तो कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन, जल्द ही मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो के साथ और सिलेक्टेड टॉपिक को हम आपको प्रोवाइड करते रहेंगे। जितने भी आपके एग्जाम है सभी एग्जाम के लिए काफ़ी यूजफुल वीडियो रहेंगी। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आएगा, अगर आए तो please like and share. Thank you.